हे ब्रजवासियों, जिन ब्राह्मणों में ये दोष नहीं है, वे ब्राह्मण जो कुछ अपनी वाणी से कह देते हैं वह सर्वथा सफल होता है, सत्य होता है, इसमें संदेह नहीं है। ध्यान में आई बात शास्त्री जिसका अर्थ है कि आशीर्वाद देने वाले ब्राह्मण में, ब्राह्मण मात्र में ये दोष नहीं होने चाहिए। सबसे पहला दोष क्या है? असूया। कौन सा दोष है? असूया किसको कहते हैं? गुणेशु दोषाविष्करण मसूया। गुणों में दोष का आविष्कार कर लेना, इसका नाम है असूया। बहुत से लोगों का स्वभाव होता है, वो किसी का गुण देखते ही नहीं, दोष ही उनको दिखाई पड़ता है। सबकी बुराई करेंगे, जिनसे उनकी वृत्ति चल रही उनकी भी बुराई करेंगे। ये पहला दोष है जो ब्राह्मण को नष्ट कर देता है, असूया। दोष में भी दोष न देखे, गुण में तो दोष देखे ही नहीं। असूया दोष न हो। दूसरा दोष है अनृत। अनृत माने झूठ। जो कभी असूया नहीं करते, असूया माने किसी के गुण, दो गुणों में दोष नहीं देखते और जो कभी झूठ नहीं बोलते। तीसरा गुण है ब्राह्मण का, जो कभी दंभ का आश्रय नहीं लेते हैं। दंभ माने, दंभ माने जानते हो? दिखाऊ बनावटीपन, दंभ। कहने का आशय, दंभी लोग ऐसा ऐसा नाटक करते हैं कि बड़े, अब सोचो हमारी आपकी क्या चले, हनुमान जी चक्कर में फंस गए। काल नेमी ने इतना बढ़िया साधु का नाटक किया कि ज्ञानीनाम अग्रगण्यम बुद्धिमताम वरिष्ठम श्री हनुमान जी महाराज भी चक्कर में फंस गए। इसलिए जिनमें असूया दोष नहीं है, जिनमें दंभ दोष नहीं है, अनृत झूठ नहीं बोलते, जिन ब्राह्मणों में ईर्ष्या नहीं है, ईर्ष्या माने दूसरे के उत्कर्ष को देख करके, उन्नति को देखकर जो प्रसन्न होते हैं, जिनके मन में जलन नहीं होती है, और जो मन वाणी क्रिया से किसी भी प्राणी की हिंसा नहीं करते हैं, और मान विवर्जिता, जो अभिमान शून्य है, सम्मान अपमान में समान रहते हैं, मान विवर्जित हैं, अहम शून्य हैं। श्री नंद बाबा कह रहे हैं, ऐसे ब्राह्मण सत्यशील ब्राह्मण माने जाते हैं, और ऐसे ब्राह्मण की वाणी से जो निकल जाए वह सर्वथा सत्य होता है, इसमें कोई संदेह नहीं।
Subscribe करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, bell icon दबाना ना भूलें।